हेलो दोस्तों, कैसे हो आप? उम्मीद है कि हर कोई ठीक ठाक होंगे। मैं हूं आपका दोस्त महेश कुमार और कुछ लोग मुझे राज नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों आज एक और Texture का राज खोलने जा रहे हैं। तो दोस्तों आपका ज़्यादा समय नहीं लेते हुए वीडियो की शुरुआत करते हैं।
तो दोस्तों आपका स्वागत है मेरे इस चैनल पे जिसका नाम है smart Texture. तो दोस्तों आज हम फिर से वॉल पुट्टी की थ्री डी Texture लेके आया है आया हूँ जिसका नाम है twinkle bricks. Twinkle bricks texture बनाया बनाना जा रहा हूँ मैं दोस्तों। ये है हमारा ट्विंकल bricks Texture जिसे हमने कैसे बनाया है ये आपको आगे मैं दिखाता हूँ। तो दोस्तों बहुत आसान है ये Texture बनाना और लुक भी शानदार लगता है। तो दोस्तों दोस्तों इसको बनाने के लिए हमने सीलिंग पे चारों ओर चौखट का चौखट बना दिए हैं। चारों ओर हमने एक टैप लगा के चौरस बॉक्स जैसा बना दिया है और कोने में हमने एक लकड़ी के सहारे डेढ़ फीट का राउंड बनाया है। चारों ओर चारों ओर हमने डेढ़ फीट का राउंड बनाया है। फिर हमने इसको मास्किंग टेप से कवर कर लिया है। आप चाहे तो इसके जगह आप और भी अपने हिसाब से, अपने दिमाग से आप और भी डिज़ाइन आप बना सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे। कभी उसको डबल राउंड दे दीजिए, कभी बीच-बीच में चौखट दे दीजिए। इस प्रकार आप अपने हिसाब से ये डिज़ाइन बनाने की कोशिश कर सकते हैं और आप कोई भी अपने हिसाब से डिज़ाइन इस पे बनाएंगे ना तो वो इस पे अच्छा ही लगेगा। तो दोस्तों मैं हूँ ना हर बार सिंपल और सिंपल और एकदम साधारण Texture लेके आता हूँ, लेकिन बड़े-बड़े Texture को टक्कर देने वाली Texture बन जाती है। तो दोस्तों मैं आप लोग भी सोचते होंगे कि मैं हर बार ज़्यादा से ज़्यादा वॉल पुट्टी की ही Texture क्यों लाता हूँ। तो दोस्तों हमारे रॉयल प्ले है वो, फिर अपना बहुत सारी कंपनी का माल जो होता है ना, वो Texture का माल जो होता है बहुत ही महंगा होता है। तो मैं वही महंगे वाला जो माल होता है उससे हमने ये पुट्टी में ही Texture बनाया है और उसको टक्कर देने वाली Texture हमने हर बार बनाई है और आपको आसान तरीके से समझाने की कोशिश में करता हूँ। तो इस बार हमने है ना बिरला वॉलकेयर पुट्टी से हमने ये Texture आप लोगों के सामने में लेके आया हूँ। तो दोस्तों ये बिरला वॉलकेयर पुट्टी ये पानी में बनती है और इस तरह से आप पानी में बना के मिक्सर मशीन से आप उसको हिला दीजिए, पूरी अच्छी तरह से मिक्स कर देने का, उसमें थोड़ी भी रोड़ी नहीं रहनी चाहिए। तो दोस्तों इस प्रकार मैंने ये मिक्सर मशीन से ये पुट्टी बना ली है। फिर इसमें हम लोग ने स्टैनर मिलाया है, जो स्टैनर का नाम है फास्ट रेड, उसको हम लोग ने ये Texture पिंक में बनाने वाले हैं। तो इसीलिए हम पहले ही हमने थोड़ा पिंक स्टीनर डाल दिया है। आप चाहे तो इसको वाइट भी बना सकते हैं और या आप, आप मन चाहे पसंद में आप ये Texture बना सकते हैं। तो दोस्तों हमने ये पिंक स्टैनर पुट्टी में डाला है। आपको पिंक स्टैनर चाहिए तो कोई भी एशियन पेंट की हो या कोई भी कलर मिलने मिलता हो वह वो दुकान से आपको बड़ी आसानी से मिल जाएगी। तो दोस्तों हमने पिछली बार जो वीडियो बनाई थी उसमें मटेरियल हमने पतरा से चढ़ाया था, गुरु माला से भी चढ़ाया था। पट्टी जो होती है ना अपना ये पुट्टी लगाने वाले वो पतरे से हमने माल चढ़ाया था। इस बार हमने और सादा सिंपल करने के लिए हमने हाथों से माल चढ़ाया है। और इस प्रकार आप पूरा हाथी की हाथों की हथेली को खोल लीजिए, पांचों उंगली को खोल के इस तरह से आप पंचिंग करते हुए चले जाइए और ये डिज़ाइन बड़ी आसानी से निकल जाएगा। ये ट्रिंकल जो डिज़ाइन होती है ना अपना एशियन पेंट में जो पेपर में निकालते हैं, वही डिज़ाइन मैंने पुट्टी में बनाने की कोशिश की है। वो पेपर में जो एशियन पेंट में बनती है उसके दाने बहुत छोटे-छोटे होते हैं, लेकिन इस पुट्टी में आप बनाएंगे अपना छोटा दाना चाहिए या बड़ा दाना चाहिए, कम ज़्यादा अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। देखिए दोस्तों इस बार मैं डिज़ाइन में थोड़ी अलग वेराइटी अलग अलग लुक लेके आया हूँ। इस बार हमने ट्रिंकल डिज़ाइन के अंदर एक bricks बना दिया है। जो पत्थर वाली bricks होती है ना, स्टोन bricks, जो अपन जो घर बनाते हैं ना, वो फाउंडेशन में जो पत्थर में पत्थर से हम लोग बनाते हैं ना, उसका ही लुक मैंने इस बार Texture में लाया हूँ। तो दोस्तों इसमें है ना आपका बेस कोट लगने के बाद, टॉप कोट लगने के बाद जब आप टच वुड लगाओगे, फाइनल लुक देखोगे ना, बहुत शानदार ये डिज़ाइन निकल के आता है दोस्तों। तो देखिए इस प्रकार मैं जो जिस प्रकार उंगली घुमा रहा हूँ ना, इस प्रकार आप भी घुमा सकते। कुछ भी नहीं, ऐस बनाइए, आड़ा तिरसा आप घुमाते हुए चले जाइए, बॉक्स बॉक्स बनाते हुए चले जाइए, डिज़ाइन बहुत ही बेहतरीन आपके सामने निकलते हुए आ जाएगा। तो ये इस प्रकार आप भी बना सकते हैं जैसे मैं बना रहा हूँ। बहुत ही आसान तरीका है दोस्तों, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है, ये कोई भी बना सकता है। आपको तो पता ही है मेरी वीडियो थोड़ी लंबी हो जाती है, लेकिन क्या करूँ दोस्तों, थोड़ा समझाने बिना समझाए तो डाल नहीं सकता वीडियो। मैं अच्छी तरह से समझाता हूँ, इसीलिए थोड़ा ज़्यादा वक्त लग जाता है। अगर आप चाहते हो कि मेरी वीडियो मैं भी हर किसी की तरह मैं भी छोटी वीडियो बनाऊँ तो आप कमेंट में बोल सकते हैं सर, तो मैं आपके लिए छोटी वीडियो भी बना दूंगा। लेकिन छोटी वीडियो बनाने में भी मुझे मज़ा नहीं आता कि वो अच्छी तरह से समझा नहीं पाता हूँ। तो मेरा वीडियो इस तरीके का रहता है कि कोई भी वीडियो एक बार देख ले तो आसानी से डिज़ाइन बना सकते हैं। और मैं तो चैलेंज भी देता हूं कि अगर मेरी वीडियो अगर एक बार अच्छी तरह से आपने देख ली तो आप ये Texture नहीं बना पाए तो सीधा मुझे अनसब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मैं इतनी विश्वास से आपको इसलिए बताता हूं दोस्तों कि बहुत सारे लोग कमेंट करते हैं कि भाई मैं आपका वीडियो देख के मैंने Texture बनाया हूं, आपका वीडियो देख के मैंने Texture बनाया। तो दोस्तों बहुत ही खुशी मिलती है, दिल को बहुत ही मोटिवेट मिलता है। इसीलिए मैं वॉल पुट्टी की Texture थोड़ा ज़्यादा ही लेके आता हूँ और मेरे दर्शक को ही वॉल पुट्टी की Texture बहुत ही पसंद आती है, इसीलिए वीडियो अपलोड करते ही हज़ारों में व्यूज़ चले जाते हैं। तो दोस्तों इससे बड़ी और खुशी क्या हो सकती है। तो दोस्तों इसी प्रकार मुझे प्यार देते रहना, अपना प्यार मुझसे बांटते रहना और मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो दोस्तों जो नए मेरे चैनल पे जुड़े हैं ना, उसको मैं हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और जिन्होंने सब्सक्राइब पहले से कर दिया है उसको दिल से बहुत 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 ही धन्यवाद देना चाहूँगा मैं। तो दोस्तों इस प्रकार आप पंचिंग करते चले जाइए, फिर उंगली से ये bricks का डिज़ाइन आप बना सकते हैं। आप ये देख सकते हो कि bricks का डिज़ाइन कैसा लग रहा है। लेकिन दोस्तों मैंने ये शूटिंग जो है ना साधारण मोबाइल से की है, तो मुझे पता नहीं कि आपको अच्छी तरह से देख पा रहे हो कि नहीं देख पा रहे हो। लेकिन मैं बड़ा यूट्यूबर नहीं हूँ, बस मेरा शौक़ है कि मैं मैं जो जो जानता हूँ, जो जानकारी मेरे पास है वो मैं हर किसी को बांटूँ और वो फ्री में बांटूँ। और मैं जो डिज़ाइन बताता हूँ वो डिज़ाइन से आप लोग को भी थोड़ा बहुत फ़ायदा हो जाए। बस दोस्तों इसी प्रकार, इसीलिए यही उद्देश्य से मैं ये डिज़ाइन में बना के आपके सामने मैं लाता रहता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों आप है ना मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना। दोस्तों कमेंट लाइक करने से मेरे पास कोई पैसे तो नहीं आएंगे, लेकिन दोस्तों मेरा मोटिवेट बहुत बढ़ जाएगा और अच्छी अच्छी वीडियो लाने के लिए मैं मैं प्रेरित हो जाऊंगा, मोटिवेट हो जाऊंगा दोस्तों। तो यही बात है दोस्तों, और मैं क्या बताऊं दोस्तों। ये है मास्किंग टेप, Texture बनाने के बाद मैंने निकाल दी है। ये मास्किंग टेप से बहुत फ़ायदा होता है। मास्किंग टेप से फ़ायदा ये होता है कि पूरे फिनिशिंग आ जाती है। और ये टैप है ना, आपको गीले गीले में ही निकालना है, सूख जाने के बाद मत निकालना, वरना ये टैप टैप निकल ही नहीं पाएगी तो और बहुत ही मुसीबत का सामना आपको करना पड़ेगा। इसीलिए दोस्तों कभी भी ये Texture बनाओ तो गीले गीले में ही आपको टैप निकाल देनी है, इस बात का आप हमेशा ख्याल रखना। ये है साठ नंबर का सैंडिंग पेपर, जो पट्टे वाला पेपर बोलते हैं ना, जो बड़े बड़े दाने वाले होते हैं, जिसके लोहा वो सब हम लोग घिसते हैं, वही पट्टे वाला पेपर है। उस पट्टे वाला पेपर से हमने थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का घिसना है, ज़्यादा नहीं घिसना है वरना डिज़ाइन ही मिट जाएगी। तो क्या छोटे बड़े जो दाने हो गए हैं उसको हमको घिसना है। ये है एक स्टूल जो इसमें हमने पेपर लगा दिए, नट बॉल की तरह कस के लगा दिया है। ये ऐसा स्टूल है ना, बहुत बेहतरीन स्टूल है। ये स्टूल से अगर अगर कारीगर पूरे दिन भी घिसता रहेगा ना तो थकेगा नहीं, बहुत आसानी से और ज़्यादा काम निकाल देता है ये स्टूल। अगर आप ये स्टूल लेना चाहते हो ना तो कोई भी कलर की दुकान पे आप चले जाइए, बड़ी आसानी से मिल जाता है। Nine four double two, nine four double two pink water, ये हमारा बेस कोट है। दोस्तों बेस कोट किसे बोलते हैं? जो हम टॉप कोट के नीचे जो मारते हैं ना, उससे उसको उसी को ही बेस कोट बोला जाता है। जैसे मान लो कि हम लोग ये अभी जो कोई भी Texture निकालते हैं, जो पहले हम लोग जो मारते हैं ना, इसके ऊपर डिज़ाइन निकालने के लिए जो टॉप कोट मारते हैं, उसको टॉप कोट के नीचे जो पहले जो चल लगता है ना, उसी को ही बेस कोट बोलते हैं। अभी मैं ये बेस कोट है ना, अपना ट्रैक्टर अपना प्लास्टिक पेन में लिया हूँ, प्लास्टिक पेन में लिया हूँ। प्लास्टिक पेन में क्यों लिया हूँ दोस्तों कि थोड़ा मेरे को ये डिज़ाइन और भी सस्ते में बनानी थी और शानदार भी बनानी थी। और हम तो रॉयल प्ले में तो डिज़ाइन नहीं निकाल रहे हैं। रॉयल प्ले तो आपको मालूम ही है, बारह सौ रुपये का लीटर कलर आता है, बारह सौ रुपये का एक लीटर कलर आता है। और वॉल पुट्टी तो आठ सौ साढ़े आठ सौ में चालीस किलो तक आ जाती है। तो दोस्तों आप सोच सकते हैं कि ये Texture कितना सस्ता पड़ता है हमें, और वो रॉयल प्ले से भी शानदार लग रहा है। देखिए दोस्तों, ये अपना एशियन पेंट में जो Texture होता है ना, ट्रिंकल, उस वही टीचर Texture हमने बनाया है, लेकिन इस बार bricks के साथ बनाया है, तो स्टोन bricks के साथ। ये हमारा golden yellow X one zero five, X one zero five colour है। ये कलर हमने टॉप कोट के तौर पे हमने यूज़ किया है। हर बार मैं अपना पंच के साथ मैं पंचिंग करता हूँ, इस बार मैंने थोड़ा अलग तरीका इस्तेमाल किया है। ये जीरो नंबर का पंचिंग रोलर है, उसको भी हल्का हल्का ऊपर घुमा दिया है तो वो डिज़ाइन अपने आप निकल जाती है दोस्तों। इस प्रकार आप भी इस्तेमाल कर सकते हो। एक्स वन जीरो फाइव ये हमारा टॉप कोट है। इस बार मैंने गोल्डन कलर भी नहीं लिया है और मैंने सादा और सस्ते और, और बेहतरीन डिज़ाइन, सस्ते में सस्ती डिज़ाइन कैसे बनाई जाए, इस कोशिश में हमने इस बार हमने गोल्डन येलो कलर यूज़ किया है टॉप कोट के तौर पे। आप भी इस प्रकार डिज़ाइन निकाल सकते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये हमारा गोल्डन येलो लगने के बाद कितना बेहतरीन और कितना मस्त डिज़ाइन लग रहा है दोस्तों। ऐसे लग रहा है जैसे हमने सचमुच रॉयल प्ले में डिज़ाइन निकाली है दोस्तों। ये देखिए पत्थर का स्टोन के साथ में ये कलर हमारा, अभी ये कलर हमने पिंक और येलो में कॉम्बिनेशन के साथ बनाया है दोस्तों। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब ज़रूर करना दोस्तों। मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी है तो कमेंट में ज़रूर बताना। मेरा समझाने का तरीका आपको कैसा लग रहा है इसके बारे में कमेंट में ज़रूर बताना दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये छोटी सी मैंने डिज़ाइन बनाई है तो और इससे पूरा घर का लुक चेंज हो गया है।
देखिए दोस्तों, कलर तो हर कोई लगा लेते हैं, लेकिन पूरे घर के अंदर आप एक भी दीवार या एक सीलिंग भी आपने इस तरह से Texture बना दिया ना तो पूरे घर का लुक ही चेंज हो जाएगा दोस्तों। अब इसको इस, इसके ऊपर है ना हम लोग हाँ टचवुड मारेंगे। देखिए दोस्तों, इस प्रकार डिज़ाइन जो अभी लग रही है, टचवुड लगने के बाद कैसी लगी है वो आप आगे जाके देखना। ये है पीटी लाइट का टचवुड। टचवुड हम लोग इस पे मारेंगे। आप चाहो तो वार्निश भी इस्तेमाल कर सकते हैं। वार्निश और टचवुड एक ही जैसा मटेरियल होता है, लेकिन ये टचवुड में थोड़ा थोड़ा ज़्यादा साइन होती है। ये लकड़ी के ऊपर जो पॉलिश के तौर पे जो हम लोग इस्तेमाल करते हैं ना, ये वही टचवुड है। आप चाहे तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, इसकी जगह आप वार्निश मारना चाहे तो वार्निश भी मार सकते हैं। और ये है टर्पेंटाइन। दोस्तों, एक लीटर टचवुड के अंदर 100 एम एल से लेके 200 एम एल तक आप टर्पेंटाइन मिला सकते हैं। मैंने ये अंदाजे से ही लिया है, थोड़ा ही मारने का था वही हिसाब से मैंने लिया है। फिर उसमें अच्छी तरह से बरस से मैंने हिला दिया है। इस प्रकार आप भी हिला के यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। देखिए कैसे टार बन रहा है। इस प्रकार आप बरस से लेके सीधे सीलिंग में आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, कितना बेहतरीन मस्त डिज़ाइन लग रहा है। जैसे ऐसा लग रहा है जैसे कि अभी अभी बोल पड़ेगा, खिल पड़ेगा दोस्तों। तो थोड़ा मजाक के अंदाज में बोल रहा हूँ दोस्तों। देखिए इस प्रकार टचवुड लगाया तो कैसा दिख रहा है। तो दोस्तों कमेंट में ज़रूर बताना मेरा Texture आपको कैसा लगा है। तो यही इसी प्रकार आप टचवुड इस्तेमाल कर सकते हैं जिस प्रकार मैंने इस्तेमाल किया हूँ। देखिए दोस्तों, इस प्रकार मेरी Texture आपको लग रही है। देखिए दोस्तों, यह है सोनू पेंटर, कारीगर है मेरा, बहुत बेहतरीन काम करता है ये। ये टचवुड लगाने के बाद कैसा दिख रहा है। ये सांवली है और ये प्यारे है, तीनों को एक साथ में मैंने चढ़ा दिया था। थोड़ा दोपहर का खाना खाने का टाइम हो गया था तो फटाफट मार देगा ऐसा करके ये पूरा पाँच मिनट के अंदर ही ये टचवुड मार दिया था ये लोगों इन लोगों ने दोस्तों। देखिए दोस्तों, ये टचवुड आप रोलर से भी मार सकते हैं, लेकिन मैं रोलर से मारने के लिए सजेस्ट नहीं करूंगा मैं दोस्तों, क्योंकि यह Texture मैंने बड़े-बड़े खांचे वाले बड़े-बड़े इस तरह से बनाई है ना, तो अगर रोलर से मारोगे ना तो बीच-बीच में थोड़ा टचवुड छूट जाता है, इसीलिए मैंने बरस से ही मरवाया। थोड़ा बरस से मारने में थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन इसका रिजल्ट बहुत ही बेहतरीन आता है दोस्तों। देखिए तो फाइनल लुक में आपको कैसा लग रहा है। इसी प्रकार का ही, इसी प्रकार की डिज़ाइन, इसी प्रकार का Texture सीखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कर देना। और दोस्तों एक खुशी की बात ये भी बताना चाहूँगा कि अभी रॉयल प्ले के अंदर आठ नए Texture आए हैं। आप बहुत ही जल्द मेरे चैनल पे वो Texture भी आप बहुत जल्दी देखेंगे, लेकिन आप कमेंट करेंगे तो ही लेके आऊँगा दोस्तों।
चारपाई है, टाना बाना नाम की, ऐसी इस तरह से आठ Texture नए आए हैं अपना एशियन पेंट में। वो मैं आप कमेंट करेंगे तो मैं उसको लेके आऊँगा, आप कमेंट नहीं करेंगे तो नहीं लाऊँगा दोस्तों। इसलिए आपको कमेंट करना होगा कि नए Texture लेके आओ, कौन सा Texture आप सीखना चाहते हैं वो मेरे को आप कमेंट करना, तो मैं आपके लिए ज़रूर मैं वो लेके आऊँगा। लेकिन उसके लिए आपको पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना होगा। आप सब्सक्राइब करेंगे, जैसे ही मैं नई वीडियो डालूँ वो वीडियो आप तक पहुंच जाएगी। यही तो फ़ायदा होता है दोस्तों सब्सक्राइब करने का। मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करना, मेरे चैनल का नाम है smart Texture. <laughs> तो दोस्तों अगली बार कौन सा Texture आप सीखना चाहते हैं, या पीयू पॉलिश सीखना चाहते हैं, या डीको कलर सीखना चाहते हैं, कोई भी सीखना चाहता हो तो दोस्तों ये सब देखने के लिए मेरे को कमेंट ज़रूर करना और मैं आपके लिए वीडियो में लाता रहूँगा। चलो दोस्तों दोस्तों अगली बार नई वीडियो में मिलते हैं, तब तक मुझे इजाज़त दीजिए दोस्तों। तो दोस्तों एक बार आपके सामने फिर से बोलना चाहता हूँ, जय हिंद दोस्तों।